ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਫੌਜ ਕੋਲ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਹਥਿਆਰ ਨਹੀਂ ਉਦਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਚੱਕੀ ਫਿਰਦੇ ਹੋ। ਆਪਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਵੀ ਗਾਣੇ ਚੱਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਗਾਣੇ ਚੱਲ ਸਕਦੇ ਐ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੈ। ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਗਾਣਾ ਬੰਦ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ 10 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਗਾਣਾ ਨਹੀਂ ਗਾਊਂਗਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਹਥਿਆਰ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ਬਦ ਕੀਰਤਨ ਕਰੋ, ਸਾਰੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ, ਸਾਰੀਆਂ ਸਾਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਵੀ ਗਾਣਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹਥਿਆਰ ਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਗਰੰਟੀ ਜਾਂ ਸਟਾਂਪ ਤੇ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਆਹ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲਣੋਂ ਹਟ ਜਾਣਗੀਆਂ?
ਨਹੀਂ, ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਨਹੀਂ ਹਥਿਆਰ ਫੜਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਸੀ।
ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ।
इन क्लिप्स को देखिए।
ਨਾਇਕ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਖਲਨਾਇਕ।
क्या आपने कोई ट्रेंड नोटिस किया? ये लेटेस्ट पंजाबी गाने ऑलमोस्ट इनकम्प्लीट हैं अगर उनके लिरिक्स में ए के फोर्टी सेवन, कट्टा, बंदूक, हथियार, पिस्टल, राइफल या फिर गोली जैसे शब्द ना हो।
तो आपका स्वागत है आज के एक और एपिसोड में।
सब।
आज हम बहुत ही एक सीरियस विषय को लेकर आए हैं और उस सीरियस विषय के बारे में सर से जानेंगे मनोवैज्ञानिक राय, मनोवैज्ञानिक एक दर्शन, gun culture के बारे में कि gun culture कैसे पनपता है और इसका बेसिकली गानों से, मूवी से, फिल्मों से, इन चीज़ों से gun culture पे कैसे प्रभाव पड़ता है, मतलब ये क्या इंटरकनेक्टेड है। अ, मतलब आप जैसे कि अभी हम आप देख सकते हैं कि पिछले कुछ पिछले साल में सिद्धू मूसेवाला के साथ ये चीज़ें हुई, उसके बाद काफ़ी पंजाब में मुद्दे भी उठे कि gun culture को बैन कर देना चाहिए, सरकार भी नए नए नियम ला रही है। तो gun culture का और लड़ाई झगड़े का, मानवता का, इंसानियत का क्या आपस में लेना देना है, वो हम सर से जानेंगे। तो सर, अ, इसके ऊपर अपनी राय दीजिए कि gun culture कैसे प्रभावित करता है और कैसे पनपता है धीरे धीरे।
जी, ये बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है और इस मुद्दे पर मनोवैज्ञानिक की राय बहुत अहम रोल या बहुत अहम भूमिका निभाती है। जैसा हम खाएंगे वैसा शरीर बनता है, वैसा ही हमारा तन होगा, ये हम सुनते आए हैं। जैसा हम सुनेंगे, सोशल मीडिया पर देखेंगे, वैसा ही हमारा मन बनेगा, ये भी सत्य है। अब युवा या बच्चे सोशल मीडिया पर क्या देखते हैं, खास करके पंजाब के अंदर जितने भी गाने बनते हैं या मूवी बनती है, ज़्यादातर उन गानों और मूवी में क्या सबसे ज़्यादा दिखाया परोसा जाता है? भड़काऊ गाने या हथियार या मार धाड़। तो इसका युवाओं और बच्चों पर सबसे बुरा असर पड़ता है। सिद्धू मूसेवाला के बहुत से गानों में gun culture को ही तो प्रमोट किया गया था और उसी गन का शिकार वो खुद हो गए और उनकी गाड़ी में भी गन थी। तो जो इंसान जैसे कर्म करता है उसके फल उसे वैसे ही मिलते हैं। जो इंसान बंदूकों को बढ़ावा दे रहा है, हथियारों को बढ़ावा दे रहा है, तो उन हथियारों का एक दिन खुद को भी शिकार हो जाना होता है। तो जैसे हमारे कर्म होंगे वैसे ही फल होंगे।
लेकिन इतना कहने से तस्वीर बदलने वाली नहीं है, खास करके पंजाब के हालात बदलने वाले नहीं हैं। तो पिछले काफ़ी समय से बहुत से गाने आए, gun culture को प्रमोट करने वाले गाने आए, नशे को बढ़ाने वाले गाने आए, फिल्में आई, तो उसका असर अब दिखाई दे रहा है।
फिल्में आए। हम्म, बिल्कुल।
पंजाब में लड़ाई झगड़ा, ये बाइक चलाना, धुआंधार रैशिंग ड्राइविंग करना, फुकरापंथी या जैसे टी शर्ट ऊपर करके डोले शोले दिखाना, जिम जाना, यहाँ पर टैटू बना के रखना, ये आम हो गया है।
फुकरापंती थोड़ा। आम हो गया जी।
तो ये आम होने से लड़ाई झगड़ा भी आम हो गया है और हथियार रखना भी आम हो गया है और नशा भी आम हो गया है।
बिल्कुल सर।
तो इसका श्रेय सोशल मीडिया को जाता है, या जो कलाकार या जो फिल्मी एक्टर ऐसी मूवी बनाते हैं, हथियार रखने वाले या हथियारों को बढ़ावा देने वाले गाने बनाते हैं, वो इस सिचुएशन के, इन हालातों के वो जिम्मेवार हैं।
इसमें सर एक जैसे बात कही जाती है कि अ, मतलब गाने तो पहले नहीं बनते थे, मतलब अगर आप सौ साल पहले देखा जाए, लेकिन मार काट धाड़ ये सब चीज़ें तो पहले भी होती थी। तो इसका मतलब कारण ये भी हो सकता है कि मतलब पहले सिर्फ कुछ एक तबका था समाज का जो करता था, लेकिन अभी घर घर में ये चीज़ें पहुंच गई है।
जी। जी जी।
अभी सबके पास अ, इस ये विच- सोच है कि मतलब अगर हम ऐसा करेंगे, फुकरापंती थोड़ा अ, ताकतवर दिखने की कोशिश करेंगे तो समाज हमको रिस्पेक्ट देगा या वो चीज़ें डर सम्मान।
जी जी, आपने बात पीछे की की है तो मैं पीछे इसका मनोवैज्ञानिक दर्शन मैं बता देता हूँ।
हम्म, जी।
लड़ाई आज नहीं होती है या लड़ाई आज ही हो रही है ऐसा नहीं है, हथियार सिर्फ आज ही है ऐसा नहीं है।
जी।
इतिहास पर अगर हम नज़र दौड़ाएं तो युद्धों से इतिहास भरा पड़ा है। इंसान मौत के ग्रास बने इतने जितने बीमारी से नहीं बने, उससे ज़्यादा युद्धों में मारे गए।
हाँ बिल्कुल सर।
तो लड़ाई पहले भी होती आई है, होती रहेगी और होती है, लेकिन कारण उस समय अलग थे।
जी बिल्कुल।
उस समय जो लड़ाई होती थी वो सत्ता प्राप्त करने के लिए, अधिकार प्राप्त करने के लिए, या भूख इतनी ज़्यादा है तो उस भूख को मिटाने के लिए लड़ाई हुआ करती थी।
जी। जी। जी सर।
लेकिन आज जो लड़ाई का स्तर है वो दूसरा है।
जी।
पंजाब के अंदर भुखमरी नहीं है, अनाज बहुतायत मात्रा में है, हद से भी ज़्यादा है।
हम्म हम्म, बहुत है बिल्कुल सर। हद से ज़्यादा है बिल्कुल सर।
पहले जो लड़ाइयाँ होती थी धन छीनने के लिए होती थी, जो राजा महाराजा दूसरे का धन हड़पने के लिए ही तो लड़ाइयाँ करते थे।
हाँ जी, हाँ जी। जी बिल्कुल।
लेकिन पंजाब के अंदर विदेशी पैसा बहुत आता है, तो अमीरी पंजाब में बहुत है, तो पैसे के लिए लड़ाई नहीं हो रही, खाने के लिए लड़ाई नहीं हो रही।
हाँ हाँ। जी।
तो, तो आज जो लड़ाई हो रही है उसका जो स्वरूप है वो है दूसरों की नज़रों में बड़ा बनने का।
तो हम दिखाने के लिए।
फुकरापंथी या अहंकार के कारण आज वो लड़ाइयाँ हो रही है।
जी सर।
मैंवाद आज बहुत बड़ा हो गया है पंजाब में।
हाँ जी, हाँ जी।
ये खतरनाक है, ये बहुत ही घातक है इंसानों की मानसिकता पर भी और मानवता के लिए भी।
जी सर। जी जी, मतलब छोट जो छोटे बच्चे होते हैं वो आपको क्या लगता है इससे ब्रेन वॉश हो जाते हैं?
जी।
मतलब बहुत जल्दी, जो पाँच छः साल के हैं या हथियारों को देख के, ऐसी चीज़ों को देख के, महंगी गाड़ियाँ, ये सब चीज़ें।
बिल्कुल, पाँच साल के बच्चे बहुत जल्दी ब्रेन वॉश होते हैं। युवा वर्ग खास करके टीनेजर बहुत जल्दी तड़क भड़क में, ग्लैमर में आ जाता है।
जी।
अब युवाओं के सामने विकल्प यही रहता है कि हथियार खरीदो और मारो और फेमस हो जाओ, या फुकरापंथी करो, गाड़ी शाड़ी खरीदो, ये करो वो करो। उनके मन में ऐसा ही चलता रहता है। इससे नुकसान उनका भी है और पूरी मानव जाति का है, क्योंकि ये ज़्यादा दिन तो चलने वाला है नहीं।
जी। हम्म हम्म, बिल्कुल।
भूख लगेगी तो क्या करेंगे, फिर किसी का धन लूटेंगे या किसी को मारेंगे।
जी जी जी।
तो इस कारण से वहाँ नशा भी बढ़ा है और वहाँ पर ये आपराधिक प्रवृत्तियाँ बढ़ती जा रही हैं।
बिल्कुल सर। जी जी।
जो माँ बाप सूझवान हैं या पढ़े लिखे हैं वो इस बात को समझते भी हैं, लेकिन रोकने में असमर्थ हैं।
हम्म हम्म, बिल्कुल। समझता।
जैसे सिद्धू मूसेवाला है या और बहुत सारे पंजाबी कलाकार हैं जो हथियारों को प्रमोट करते हैं, तो उन्होंने एक गाना बनाया, उस गाने पर कितने व्यूअर आए, मिलियन व्यूअर आए।
हम्म हम्म, जी जी बिल्कुल।
तो उन्होंने हथियारों को मिलियन लोगों तक भेज दिया है, तो उन्होंने अपराध कर दिया है, बहुत बड़ा अपराध कर दिया है।
जी। हम्म हम्म,
उन्होंने मिलियनों इंसानों का कत्ल किया है, क्योंकि उन्होंने उन तक हथियार भेज दिए हैं।
जी। जी।
तो वो सबसे बड़े कातिल हैं।
हम्म हम्म,
कत्ल हथियार से नहीं होता, कत्ल हथियारों की सप्लाई से भी हो जाता है।
जी।
हथियार के प्रति ललक पैदा करना, हथियार के प्रति अट्रैक्शन पैदा करना भी एक कत्ल है।
इसमें सर जैसे एक चीज़ ये भी कही जाती है, मतलब जब सिंगर से ही, किसी भी सिंगर से या एक्टर से ये बात कही जाती है तो वो कहते हैं कि जैसे कि हमने मतलब लड़ाई वाले और चलो ये गाने तो बनाए, लेकिन उसके साथ हमने भक्ति के भी बना दिए और भी प्यार मोहब्बत ये चीज़ें भी हमने बताई उन गानों में, वो गाने इनके चले नहीं लेकिन लड़ाई वाले चल जाते हैं।
जी जी।
तो इसके पीछे कोई मानसिक वो भी होता है कि इंसान है ही अंदर से ऐसा, ये भी हो सकता है कुछ।
इंसान है तो अंदर से ऐसा ही, जानवर तो इंसान है ही है।
जी। हाँ बिल्कुल सर।
हिंसा करना, जैसे जंगलों में पहले शिकार करके खाते थे, मार करके खाते थे, वो प्रवृत्ति तो है भी।
इतिहास, हाँ जी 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 बिल्कुल। हम्म
गाने वाले जो हथियारों वाले गाने हैं उन पे व्यूवर ज़्यादा आएंगे और जो बाकी अच्छे गाने हैं उन पर व्यूवर कम आए। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम वही गाने बनाएं जिन पे व्यूवर ज़्यादा आए।
जी जी। बिल्कुल। जी जी जी।
तो ये तो बहुत गलत मानसिकता है ना।
हम्म हम्म।
जो कलाकार ये कहते हैं कि हम ये गाने ना बनाएं तो कोई देखे ना, तो वो कलाकार भी मानसिक रूप से बीमार है, उसकी मानसिकता ही बीमार है।
जी बिल्कुल। जी जी बिल्कुल। हम्म
तो बीमार आदमी बीमारी ही बांटेगा, बीमारी ही फैला रहा है।
जी।
अच्छे गानों पर व्यूवर नहीं आ रहे या लोग नहीं देख रहे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम गंदे या हथियारों वाले गाने बनाएंगे। तो इसका मतलब हम तो लालची हैं, फेमस होने का लालच है मन में, अमीर बनने का लालच है मन में, तो इसके लिए हमें गलत रास्ता भी अपनाना पड़े तो हम अपनाएंगे।
जी।
तो वो बीमार मानसिकता वाले कलाकार हैं
जी। इसमें सर जैसे कुछ अच्छे कलाकार भी हैं जो मतलब इतने सालों के बाद, जैसे गुरदास मान है, हरभजन मान है, या ये अपने सरताज जैसे लोग हैं जो अच्छे कलाकार हैं, मतलब अच्छे मतलब अच्छे इन द सेंस कि इनका जो गाने का जो शैली है वो आज भी ऐसा ही है जैसा पंद्रह बीस साल पहले ऐसा था, तो वो सेम गाने बनाते आ रहे हैं, उनको व्यूज़ या उन चीज़ों शायद इतना लेना देना नहीं है, तो उनकी क्या मानसिकता रहती होगी? क्योंकि मन तो उनका भी करता होगा एज अ कलाकार कि लोग हमको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा सुने या ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक उनकी रीच जाए, तो उनको ऐसा मन में नहीं आता होगा, उनकी क्या मानसिकता होगी फिर?
जी। उनकी मानसिकता इनसे अलग होती है। वो इन मानवता प्रेमी इंसान होते हैं।
अच्छा सर।
वो व्यूवर पाने के लिए कभी भी गलत मैसेज नहीं देंगे या गलत गाना बनाएंगे नहीं।
हम्म, जी जी बिल्कुल।
जैसे हरभजन मान हैं या गरेवाल का आपने नाम लिया, या सरताज, सतिंदर सरताज जी हैं, या और भी कुछ कलाकार ऐसे होंगे जिनके नाम मैं नहीं जानता।
सरताज। हम्म हम्म बिल्कुल। हाँ जी हाँ जी।
वो गाना बनाना छोड़ सकते हैं, लेकिन गंदे या भड़काऊ या लोगों को मारने वाले गाने कभी नहीं बनाएंगे।
हम्म हम्म हम्म।
जैसे हरभजन मान अभी गाना नहीं बना रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो इंसान गलत गाने बनाएंगे।
जी।
वो कभी नहीं बनाएंगे, क्योंकि उनकी सोच बहुत मानवतावादी है।
हम्म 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 हम्म।
जो मानव विरोधी सोच वाला इंसान होता है वो भड़काऊ गाने बनाएगा।
जी
तो सोच से कलाकार बनता है। कलाकार के कर्मों से, उसके गानों से, उसके व्यक्तित्व को बड़ी आसानी से समझ सकते हैं।
जी जी।
इसके ऊपर हम फेस रीडिंग के वीडियो भी ला रहे हैं, लेकिन किसी इंसान के कर्मों से, व्यवहार से भी उसके मन को, उसकी मानसिकता को आसानी से पहचाना जा सकता है।
जी। आपके कहने का मतलब सर ये है कि ये चीज़ें डेफिनेटली लोगों पे, बच्चों पे मतलब ये इफ़ेक्ट तो डालती है अच्छे बुरे तरीके से जैसे भी है, तो इसको कोई रोकने का या इसको बच्चों को समझाने का, क्योंकि मतलब चलो जो हो रहा है वो समाज में वो अलग ठीक है, वो अपना काम नहीं रोक सकते सिंगर, या जो उनको उनको करने से भी रोका नहीं जा सकता लीगली जैसे देखा जाए तो, लेकिन क्या हम अपने अंदर कुछ कर सकते हैं अपने बच्चों के अंदर या छोटे बच्चे जो है कि वो उस जंजाल में ना पड़े?
जी, इसमें सबसे ज़्यादा जो अहम रोल है वो पेरेंट्स का ही रहता है।
ऐसा नहीं है कि इनको नहीं रोका जा सकता है। जब आप इनको देखना बंद कर देंगे ये अपने आप ही रुक जाएंगे। जब आप खाना बंद कर दोगे ये परोसना बंद कर देंगे।
तो ये इस टॉपिक के बारे में कुछ चर्चा थी gun culture के बारे में कि क्या है, कैसे है और कैसे इफेक्ट डाल सकता है, कलाकारों के बारे में भी हमने बातें की। तो इससे, इसके बारे में आपकी क्या राय है, क्योंकि वो भी हम जानना चाहते हैं। कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आप, आपको क्या लगता है कि ये चीज़ें टाइम के साथ सही होंगी या नहीं होंगी। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।